Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके प्रिंटर से रिलेटेड। तो हमारे एक सब्सक्राइबर ने बोला था कि नेक्स्ट वीडियो जो है प्रिंटर्स के ऊपर आना चाहिए, तो मैं प्रिंटर्स के ऊपर जो भी मुझे क्वेश्चन मिले हैं, हालांकि ज़्यादा क्वेश्चन मुझे नहीं मिले, लेकिन जितने भी क्वेश्चन होंगे तो उससे जो है काफ़ी कुछ आइडिया हो जाएगा आपको प्रिंटर से रिलेटेड। तो ये जो है हमारा JOA IT 939 post code के लिए जो है MCQ practice series चल रही है। अगर आपको इसका जो है PDF चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, राइट। तो नए स्टूडेंट जो है चैनल को Subscribe कर लें और इसी तरह से हमारे वीडियोस जो है यहाँ पे आते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली Like भी ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए, पहला जो क्वेश्चन है, which printer is used to print only characters and symbols and can not print graphics. तो यहाँ पे बात की जा रही है कि ऐसे प्रिंटर जो कि आपके सिर्फ करेक्टर्स को प्रिंट करके दें एंड सिम्बल्स को, not graphics. Graphics वहाँ पे जैसे कि आपकी इमेजेस वगैरह रहती है वो आप प्रिंट नहीं कर पाएंगे। तो हमें पता है जो हमारे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स होते हैं वो तो सारे हम उनसे ग्राफिक्स प्रिंट करवा सकते हैं। और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स कौन कौन से हैं हमारे, जैसे कि इंकजेट प्रिंटर हो गया, थर्मल प्रिंटर हो गया, आपका लेज़र। तो हमारा डेजी व्हील प्रिंटर जो है ये एक प्रकार का किस टाइप का प्रिंटर है, ये आपका करेक्टर प्रिंटर है। तो ये जो है यहाँ पे सिर्फ करेक्टर या फिर सिंबल प्रिंट करके देगा आपको। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, option number 3। Which printers are widely used in fax machine. तो फैक्स मशीन्स के अंदर जो है कौन सा प्रिंटर जो है वाइडली यूज़ किया जाता है। हालांकि काफ़ी सारे प्रिंटर जो है आजकल फैक्स मशीन्स के अंदर यूज़ करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे थर्मल प्रिंटर्स का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। डेजी व्हील नहीं होगा, डॉट मैट्रिक्स नहीं होगा, LED printer नहीं होगा। तो देखिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके प्रिंटर्स होते हैं। सबसे पहले देखिए डेजी व्हील प्रिंटर क्या होता है। It is a similar to ball head typewriter. This type of printer has a plastic and metal wheel on which the shape of each character stand out in a relief. तो क्या है, एक आपका जो है इस तरह का मेटल का स्ट्रक्चर होगा जिसमें एक व्हील लगा होगा इस तरह से, जिसमें आपके करेक्टर जो है प्रिंटेड होते हैं, right. A hammer presses the wheel against the ribbon which in turn makes an ink stain in the shape of a character on the paper. तो इसमें एक हैमर टाइप का जो है वो लगा होगा और वो उस करेक्टर पे जो है जो भी आप प्रेस करना चाहते हो तो उस पर जो है ये स्ट्राइक करेगा और वो आगे जो है उस पेपर पे स्ट्राइक करके उसको प्रिंट करके दे देगा। तो daisy wheel printer produce letter quality print but cannot print graphics. तो ये ग्राफिक्स को प्रिंट नहीं कर पाएगा, लेकिन क्वालिटी जो है इसकी अच्छी होती है अगर आप करेक्टर्स वगैरह प्रिंट करवाना चाहते हैं। डॉट मैट्रिक्स की बात करें तो it creates character by striking pins against the ink ribbon. Same ही चीज़ है, डेजी व्हील में भी एक ही जो है चीज़ फॉलो होती है, क्योंकि ये इम्पैक्ट प्रिंटर है, यहाँ पे हैमर्स का यूज़ होता है। Each pin makes a dot and combination of dots form characters. तो यहाँ पे जो है डॉट टाइप्स के होंगे और वो डॉट जब आपस में कंबाइन होंगे वो आपका करेक्टर फॉर्म कर देगा। इंक जेट क्या होता है, it sprays ink in the sheet of paper. तो यहाँ पे सीधी सी बात है कि इंक का जो है यहाँ पे इस्तेमाल होगा and ink jet printer produce high quality text and graphics. तो यहाँ पे हम जो है ग्राफिक्स का भी यूज़ कर पाएंगे और टेक्स्ट तो हम प्रिंट कर ही पाएंगे।
Then आपका लेज़र आता है, it uses the same technology as copy machines. Laser printer produce very high quality text and graphics. तो इसमें भी आप दोनों चीज़ें कर पाएंगे। लाइन प्रिंटर्स क्या होते हैं? It contains chain of characters और pins that print entire line at a time. तो एक लाइन पे एक टाइम पे जो है एक पूरी लाइन प्रिंट करके देते हैं, वो आपके लाइन प्रिंटर होते हैं। तो ये फास्ट होते हैं but produce low quality print as compare to character printer की अगर आप बात करेंगे तो लाइन प्रिंटर जो है थोड़ा सा लो क्वालिटी जो है यहाँ पे आपको प्रिंट करके देंगे अगर हम इसको नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर से कंपेयर करें तो। थर्मल प्रिंटर की अगर हम बात करें दोस्तों तो इनएक्सपेंसिव प्रिंटर हैं and works on pushing heated pins. तो यहाँ पे स्पेशल टाइप का जो है ना एक सेंसिटिव पेपर का यूज़ होता है, क्योंकि वहाँ पे जो है हीटेड पिन्स जो है उस पर स्ट्राइक होंगी। तो वहाँ थर्मल प्रिंटर के लिए अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि किस में जो है एक स्पेशल टाइप का पेपर यूज़ होता है तो वो आपका आंसर होगा thermal printer. Thermal printer are widely used in calculators and fax machine. तो हमारा क्वेश्चन क्या था फैक्स मशीन्स के ऊपर, तो हमारा आंसर भी जो है थर्मल प्रिंटर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, which printer sprays fine drops on ink on a paper. तो इंक जो है पेपर के ऊपर जो है हम किस में यूज़ करते हैं? हमारे इंकजेट प्रिंटर में। Option D will be the right answer. Which printer is used limited to one or few fonts. तो फॉन्ट्स की बात की जा रही है यानी कि कैरेक्टर की बात की जा रही है, तो हमारा यहाँ पे कौन सा यूज़ होगा? कैरेक्टर प्रिंटर यूज़ होगा। तो कैरेक्टर प्रिंटर का यहाँ पे एग्जाम्पल है आपका डॉट मैट्रिक्स। ठीक है, dot matrix will be the right answer. Dot matrix and solid font printers are examples of. तो डॉट मैट्रिक्स किसका एग्जाम्पल है? मैंने आपको अभी पीछे बताया कि ये एग्जाम्पल होता है आपके करेक्टर प्रिंटर का। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होते हैं, डॉट का मतलब ही क्या है कि वो करेक्टर की वहाँ पे बात हो रही है, तो ये एग्जाम्पल भी किसका हुआ? करेक्टर प्रिंटर का। इंकजेट प्रिंटर्स और band printers are classified as. तो इंकजेट प्रिंटर को हम क्या बोलेंगे? Character printer, ink printer, line printer. तो सिंपल सी बात है, हम इनको इंक प्रिंटर ही बोलेंगे इंकजेट प्रिंटर्स को। पर मिनट प्रिंटिंग स्पीड जो है आपकी लेज़र प्रिंटर जो लार्जर जो होते हैं लेज़र प्रिंटर्स की, उनकी होती है 150 पेजेस पर मिनट। ठीक है, तो इतनी ज़्यादा स्पीड जो है आपके लेज़र प्रिंटर्स की होगी। यहाँ पे बात की जा रही है लार्जर जो आपके लेज़र प्रिंटर्स हैं। Printer in which printing head and paper is forced together to form the letters. तो यहाँ पे बात की जा रही है printer in which printing head and paper is forced together. तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो हैमर होगा वो पेपर के ऊपर स्ट्राइक करेगा, हैमर स्ट्राइक करेगा रिबन पे, और रिबन आगे जो है आपके पेपर पे जो है वो करेक्टर को प्रिंट करके देगा। तो यहाँ पे फिजिकल टच हो रहा है, यानी कि इम्पैक्ट प्रिंटर की यहाँ पे बात हो रही है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Impact printer.
Dash printer is cheapest in terms of price and operating cost. तो इनमें से आपको प्रिंटर बताना है जो कि चीपेस्ट होगा और जिसमें जो प्राइस और ऑपरेटिंग कॉस्ट भी कम रहेगी, तो वो कौन सा है? वो आपका डॉट मैट्रिक्स होगा इन सब में से, ठीक है। बाकी जो है एक्सपेंसिव है इंकजेट, लेज़र और थर्मल, ये नॉन इम्पैक्ट है। नॉन इम्पैक्ट जो प्रिंटर्स होते हैं वो मोर एक्सपेंसिव है as compare to impact printers. Dash printer is a non impact printer and quiet in working. तो ऐसा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर जो कि जो है कम आवाज़ करेगा इन सब में से, वो है आपका इंकजेट प्रिंटर। इंकजेट प्रिंटर वैसे लेज़र प्रिंटर भी हो सकता है, लेकिन ऑफिशियल तौर पे इसका आंसर है inkjet printer, it is quiet in working, right. देखिए, non impact printers use a method to place ink or another substance on the paper without physically touching it. Non impact printers include inkjet printer, laser printer, snapshot printer, plotters हो गया। याद रखो प्लॉटर्स भी क्या आएंगे, नॉन इम्पैक्ट में आते हैं, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आपको जो है सबसे हाई क्वालिटी की प्रिंटिंग करनी है, जैसे पोस्टर वगैरह प्रिंट करने होते हैं, आप देखते हो पैम्पलेट्स वगैरह जो छपवाते हैं, या फिर आप होर्डिंग्स वगैरह देखते हो, बोर्ड्स देखते हो, वहाँ पे जो इलेक्शंस में यूज़ होते हैं, तो वो प्लॉटर्स के थ्रू जो है प्रिंट किए होते हैं, राइट। तो wide format printers and thermal printers are examples of non impact printers. अब यहाँ पे देखो क्या होते हैं करेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर और पेज प्रिंटर। सबसे पहले करेक्टर प्रिंटर को देखते हैं। These are printers that print one character at a time, है ना। तो एक करेक्टर को एक टाइम पे जो है प्रिंट करके देंगे। जैसे कि टाइपराइटर आप देखा होगा, आप गए होंगे, जैसे आपकी तहसील वगैरह रहती है, वहाँ पे जो है टाइपराइटर बैठे होते हैं बाहर, तो उस तरह से जो है ये करेक्टर प्रिंटर काम करते हैं। They are also known as serial printers. याद रखो इनको सीरियल प्रिंटर्स भी बोलते हैं। तो इनके एग्जाम्पल क्या है, डेजी व्हील प्रिंटर हो गया एक तो, एक आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो दो एग्जाम्पल है इसके mainly, daisy wheel and dot matrix printer. याद रखो ये करेक्टर प्रिंटर के एग्जाम्पल है। Character printers are slower than line and page printer. Obviously ये स्लोअर होंगे as compare to line and page printers. Line printers की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, these are high speed printer capable of printing entire line at a one time. तो यहाँ पे एक करेक्टर एट टाइम पे हो रहा था प्रिंट, लाइन प्रिंटर में होगा एक पूरी लाइन जो है एक बार में प्रिंट करके देगा। A fast line printer can print many as 3000 lines per minute. The disadvantage of line printer are that cannot print graphics. तो यहाँ पे ना लाइन प्रिंटर ग्राफिक प्रिंट कर पाएंगे ना आपके character printer. The print quality is low and they are very noisy. Noisy होते हैं line printers. They are used with mainframe computers where high speed is vital for the large volume of printing and output required. Example क्या होंगे इसके, drum printer, band printer, chain printer. तो एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं दोस्तों, एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं।
ड्रम प्रिंटर हो गया, बैंड प्रिंटर और चेन प्रिंटर किसके एग्जाम्पल है? ये लाइन प्रिंटर्स के एग्जाम्पल है। फिर आती है बात पेज प्रिंटर्स की। These printer print a whole page at a time, एक टाइम पे पूरा पेज प्रिंट करके देते हैं। They are therefore even faster and ideal with the large volume with printed out. अगर हमें लार्ज वॉल्यूम ऑफ प्रिंटिंग करनी है तो वहाँ पे हम पेज प्रिंटर का इस्तेमाल करते हैं। खैर आज के समय में जो है हम ज़्यादातर पेज प्रिंटर्स का इस्तेमाल करते हैं। तो एग्जाम्पल क्या है? लेज़र प्रिंटर जो है यहाँ पे इसका एग्जाम्पल है। मुझे दोस्तों आप लोगों ने बताना है कि जो आपका एक तो थर्मल प्रिंटर हो गया, वो किस टाइप का प्रिंटर है, पेज है, लाइन है, करैक्टर है। दूसरा आपने बताना है कि इंक जेट जो है किस टाइप का प्रिंटर है। तो काइंडली इन दोनों का आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। एक बार आंसर लिखेंगे तो ये आपको ज़्यादा देर तक जो है, ज़्यादा समय तक जो है रिमेंबर रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं dash are high end printers. किनको जो है हम हाई एंड प्रिंटर्स बोलते हैं? तो दोस्तों ये बोलते हैं हम लेज़र्स प्रिंटर को, ठीक है। लेज़र जो प्रिंटर हैं इनको हम हाई एंड प्रिंटर बोलते हैं। डेजी व्हील, ड्रम हो गया, चेन है, ये किस क्या है, ये फ्लो चार्ट है, माउस है कि, तो हमने अभी पढ़ा इसको, ये है क्या, ये आपके प्रिंटर्स हैं। जहाँ पे ड्रम और चेन की बात की जाए तो ये आपके क्या हो जाएंगे, लाइन प्रिंटर्स, और डेजी व्हील प्रिंटर क्या हो जाएगा आपका character printer, right. Speed of dot matrix printer is measured in, तो डॉट मैट्रिक्स की जो है स्पीड हम CPS में नापते हैं, यानी कि कैरेक्टर पर सेकंड में, DPI में, डॉट्स पर इंच में, या फिर पेजेस पर मिनट में, या फिर IMP। तो याद रखो डॉट मैट्रिक्स प्रिंट हमारे किस टाइप के प्रिंटर है, करेक्टर प्रिंटर है। तो हम इसकी स्पीड कैरेक्टर पर सेकंड में मापते हैं, याद रखिएगा। Option A will be the right answer. So guys these were the important questions related to your printing, और भी क्वेश्चन मुझे मिलेंगे तो मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली लाइक करिएगा। आप जो है आपको किस टॉपिक के ऊपर MCQs practice करने हैं वो काइंडली आप जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, मैं उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।